हेलो दोस्तों, आज तीसरा और आखिरी दिन था एमी ऑर्गेनिक्स और विजया डायग्नोस्टिक के आईपीओ में अप्लाई करने के लिए। तो आज आखिरी दिन एमी ऑर्गेनिक्स के जो आईपीओ है उसको बम्पर Subscription मिला है, मतलब टोटल ये सब्सक्राइब हुआ है चौंसठ पॉइंट चौपन गुना, बहुत ही ज़बरदस्त सब्सक्राइब हुआ है। क्योंकि अभी आने वाले टाइम में, मतलब अभी रिसेंट टाइम में कोई भी आईपीओ का अभी अनाउंसमेंट नहीं हुई है, तो इस कारण इसको Subscription भी बहुत ही बम्पर मिला है। और इसका क्यूआईबी पोर्शन जो सब्सक्राइब हुआ है छियासी पॉइंट चौंसठ गुना और एनआईआई पोर्शन जो सब्सक्राइब हुआ है एक सौ चौपन पॉइंट इक्यासी गुना, रिटेल पोर्शन जो सब्सक्राइब हुआ है तेरह पॉइंट छत्तीस गुना। जो इसका क्यूआईबी और एनआईआई पोर्शन सब्सक्राइब हुआ है उस हिसाब से लग रहा है कि इसमें एक अच्छी लिस्टिंग गेंस हमें देखने को मिले। अभी हमने पिछले आईपीओ जो देखे थे, Glenmark life science, car trade का आईपीओ और बाकी काफ़ी सारे ऐसे आईपीओ थे जो जिनके Subscription भी अच्छा मिला था और फंडामेंटल वाइज भी बहुत ही अच्छी कंपनियां थी, पर इनको लिस्टिंग वाले दिन इतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिला। तो इसमें हम उम्मीद कर सकते हैं कि इसको लिस्टिंग वाले दिन अच्छा रिस्पांस मिले। अभी ये दोनों आईपीओ थोड़े से रिस्की लग रहे हैं क्योंकि अभी मार्केट का कुछ भरोसा नहीं चल रहा है कि इसमें फ़ायदा मिले या ना मिले, इसकी कोई श्योरिटी नहीं है, मतलब श्योर नहीं है हम हंड्रेड परसेंट कि हमें इसमें लिस्टिंग गेंस मिलेगा ही। क्योंकि अभी हमने पिछले तीन चार आईपीओ ऐसे देखे हैं जो आईपीओ बहुत ही ज़बरदस्त सब्सक्राइब हुए थे, उसके बाद भी उनको लिस्टिंग गेंस हमें देखने को नहीं मिला। और बात करें आज की तारीख में ग्रे मार्केट के प्रीमियम की, तो आज की तारीख में एमी ऑर्गेनिक्स के आईपीओ का ग्रे मार्केट का प्रीमियम चल रहा है नाइन्टी फाइव रुपीज़, मतलब पंचानवे रुपये पर शेयर चल रहा है आज की तारीख में, जो कि बहुत ही अच्छा चल रहा है। और उम्मीद है कि आने वाले टाइम में इसके ग्रे मार्केट के प्रीमियम में और भी इजाफा हो। और बात करें विजया डायग्नोस्टिक के आईपीओ की, तो विजया डायग्नोस्टिक का जो आईपीओ है लगभग एक बजे एक गुना से भी कम सब्सक्राइब हुआ हुआ था। और अभी जो Total Subscribe हुआ है लास्ट आखिरी दिन शाम पाँच बजे तक चार पॉइंट चौपन गुना, मतलब टोटल ये सब्सक्राइब हुआ है चार पॉइंट चौवन गुना। और क्यूआईबी पोर्शन जो इसका सब्सक्राइब हुआ है तेरह पॉइंट जीरो सात गुना, जो कि एक अच्छा Subscription मिला है इसको। एनआईआई पोर्शन जो सब्सक्राइब हुआ है एक पॉइंट बत्तीस गुना, रिटेल पोर्शन एक पॉइंट जीरो नौ गुना सब्सक्राइब हुआ है, मतलब लगभग हर रिटेलर को एक लॉट तो जरूर मिल जाएगा। और एम्प्लॉय पोर्शन जो सब्सक्राइब हुआ है जीरो पॉइंट अंठानवे गुना, ये भी थोड़ा कम सब्सक्राइब हुआ है। और टोटल ये सब्सक्राइब हुआ है चार पॉइंट चौवन गुना। और देखा जाए एमी ऑर्गेनिक्स और विजया डायग्नोस्टिक आईपीओ में, तो दोनों में से एमी ऑर्गेनिक्स को बहुत ही अच्छा Subscription मिला है। और बात करें आज की तारीख में ग्रे मार्केट के प्रीमियम की, तो आज की तारीख में ग्रे मार्केट का प्रीमियम चल रहा है छः रुपये पर शेयर, बहुत ही कम चल रहा है इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम। और अभी मैंने आपको बताया भी था, ये थोड़े दोनों ही आईपीओ भी मुझे रिस्की लग रहे हैं क्योंकि पिछले आईपीओ हमने देखे थे उनकी लिस्टिंग बहुत ही नेगेटिव देखने को मिली, तो उस हिसाब से अभी थोड़ा रिस्क अगर कम लें तो बेहतर ही है, तो उस हिसाब से थोड़ा रिस्की लग रहा है। तो उम्मीद है कि इन आईपीओज में बढ़िया लिस्टिंग है समय देखने को मिले। और आगे इस पर और भी कोई अपडेट्स आता है तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोज़ में, ऐसे और भी वीडियोज़ हमारे चैनल पर आपको मिलते रहेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें।